नमस्कार एंड वेलकम टू मित्र ग्यान आज हम डिसकस करेंगे फाइफ कोसंस फोर यूपियस सी आस्तारिक है अठाइस अक्टूबर दोजर तेईस तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं बीन अकिफित वे लिखें हमारा जो पहला कोसं है वो कहता है अटल भूजल योजना के प्रबंधर की सुधा के लिए एक केंद्रिये प्रायोजित योजना है इसका किर्यानवन विज्ञान मंत्राले दौरा किया जा रहा है इस योजना को भारा सरकार और विष्व बैंक यानि वर्ल्ड बैंक दौरा 50-50 के अधार पर विथ्व पोफित यानि फाइन्स किया जा कर लिया होगा इसका जवाब है वो है option number a यानि केवल एक ही option है जो रही है बाकि दो option गलत हैं दो option कौन से गलत हैं वो है option number यानि statement number one and statement number two statement number three बिल्कुल सही है इसलिए इसका उतर हो जाता है अब बात कर लेते हैं कि अटल भूजल योजना क्या है देखिए जो हमारा ground water है उसका पानी बहुत ही तेजी से कम हो रहा है तो उसको अच्छे से manage करने के लिए हमने अटल भूजल योजना को बनाया है यह एक सदत भूजल परबंधन की सुधा के लिए बनाया यह परे लिखा हुआ है, यह पर लिखा हो यह था है कि आपको Weak поним आकनट्रीस cables apresat करना और बन वह सेंटर करेंगी केंदर केंदर री चेंदर केंदर ईसलिए ना कि केंदर प्रयोजित ईसना पहला और है जाता है कसाम किर्यान Bringing Come departure सब्सक्राथ है जो कि गलत लिकाए क्योंकि इसका किरियानवन जल सकती मंताले यानि मिनिश्ट्री ओफ जल सकती द्वारा किया जा रहा है ठीक है इसलिए जो आपका सैकेंड ऑप्सन है वह भी बिल्कुल गलत हो जाता है अब बात करते हैं फाइनस की तो 50% भारा सरकार और 50% वर्ल्ड वैक इसका फाइनस उमेद है आपको ये कोफिल संज में आ गया होगा थोड़ा और देख रहते हैं एक स्किम के बारे में एक स्किम में हम 6,000 करोड का इंवेस्ट्मेंट करेंगे जो डिरूसन होगा वो 5 साल का होगा साथ इस्टेट ऐसे हैं जिसको मतलब हमने लिफ्ट किया है जहां पर इस य जोजना को लागो के दाएगा उमेद है आपको इस योजना के बारे में सब को सज्ञ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं अपने सेकंड नंबर कोस्ञ के बारे में बोलता है कोशक तत्व आधारिज सब्सीडी इसको सोड़व में एन बी एस बोलते हैं यानि निउट्रे इसे उर्वरक विभाग द्वारा अप्रेल 2010 से लागु किया गया है इस वैस्ता के तहत किसानों को रियायती दरोपर यूरिया उपलब्द कराया जाता है इसका उद्यस से है फास्फेटिक और पोटेसिक जो उर्वरक होते हैं यानि फर्टिलाइजन उनकी खपत को कम करना है अब आपको बताना है कितने सही है केवल एक सही है केवल दो सही है सभी तीन सही है कोई भी सही नहीं है उमिद है आप ने इसको सॉल्व कर लिया होगा इसका जो जब जवाब है वो है option number a यानि इन में से केवल एक ही ऑप्षं यानि एक ही statement है जो बिल्कुल सही है बाकि दो पोसक तत्व अधारित सबसीडी होती है जिसको हम nutrient-based सबसीडी बोलते हैं उसके बारे में हम डिसकस कर लेते हैं देखिए हमारा जो मंत्राले है ना रसायन अवम उरुवरक मंत्राले इसके अंदर जो पहला option है वो बिल्कुल सही हो जाता है अब जो NBS विवस्ता है इसके अंदर हम क्या करते हैं हम किसानों को उरुवरक देते हैं यानि fertilizer देते हैं जो कौन से होते हैं वो होते हैं पोसक तत्वो वाले यानि इसके अंदर N, P, K और S आपको देखने को मिलता है ठीके लेकिन इसके अंदर यूरिया सामिल नहीं है ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि भारत की अंदर जो हम सब्सीड देते हैं फर्टिलाइजर में हम यूरिया का काफी ज़दा यूज करवा देते हैं किसानों से इसलिए यूरिया का use कम हो यानि जो N वाला है Huggy हो हम यूज कम हो इसलिए हम यूरिया को इसमें सामिल नहीं करते हैं यूरिया को हमें कम करना है और जो यह सब्सीड देते हैं काफी कम रेट पर इनको ये मिल जाता है फर्टिलाइजर ठीके इसलिए क्योंकि वहां पे यूरिया है उसको कम करना और फास्फेटिक और जो पोटेसिक फर्टिलाइजर है ना उसकी खबत को बढ़ाना है जिससे क्या होगा जो हमारा एन पी के होता है जिसकी रेसो फोर टू वन होने चाहिए उसको हम बैलेंस कर पाएंगे ठीक है क्योंकि भारत के अंदर जो आपको प्रटिफिक फर्टिलाइजर है उसको बढ़ाना है इसलिए आपके जो नीचे वाले दो ऑप्सन है सैकेंड एंथर्ड विल्कुल गलत हो जाते हैं अब हम चलता है अपने कोसर नंबर थी के तरफ कोसर नंबर थी बोलता है पाइव टी इनिसेटिव यानि पहल के संदर में निमलिखित करतों पर विचार कियाँ है आपके पास यहां पर दो स्टेट्मेंट है आपको बताना है इन में से कितने सही है पहला दो स्टेलंगाना राज्जी सरकार दोआरा शुरू किया गया एक इनिसेटिव या फिर पहल है यह एक सासन मोडल है जो टीमवग पारदर श सब्सक्राइब जवाब है वह ऑप्षिन नंबर बी यानि जो स्टेट्मेंट वह बिल्कुल सही है पहला जो फाइव टी पहल है वह लॉंच किया गया था गौर्मेंट ऑफ ओडिसा दुवारा यानि इसको कहां पर लॉंच किया गया है और इसा में इसको लॉंच नहीं किया किया है इसलिए पहला ऑप्षिन कर लाते हैं इसको हमने अंदर क्या कर रखा है हमने लागों किया है लॉंच किया है कहां पर और इसा में नॉट टैलंग आना ठीक है अब हम चलते हैं अपने कोशन नंबर फॉर्थ की तरफ जो हमारा सोता कोशन है वो बोलता है परधान मंत्री किसी सिचाई योजना के संदर में नेमलिखित करत्म में विचार किजिए पिर से आपके सामने तीन स्टेटमेंट है अब आपको यहां बताना है कि कितने गलत है घ्यान रखिए यहां पर था यह वर्स 2015 में शुरू की गई एक केंद्रिय छेत्र की योजना है ध्यान रखिए यहां पर क्या लिखाए केंद्रिय छेत्र की योजना मैंने आपको बताया था कि केंद्रिय छेत्र की योजना क्या होती है केंद्रिय छेत्र की योजना क्या होती है जिसमें सिर्फ इसमें सामिल किया था अब आपको बताना है इन मेंसे सही है और कितने गलत कितने इसमें है कि थए यानि केवल एक ही इसमें गलत है यानि आपका जो आप्सें नंबर ए है वह इसका उत्तर हो जाएगा अब गलत कुन सा है देखे गलत यहीं वाला है सैकेंड आप्सेंट पैरा जो आप्सें है वह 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 विल्कुल सही है चलिए फ़र डिसकस कर लेते हैं परधान मंत्री किसी सिचाई योजना के बारे में ठीक है इसको हम परधान मंत्री किसी फिचाई योजना यानि पी एम के एस वाई स्टोड फॉर्म में बोल फकते हैं इसको कब लॉंच किया गया था 2015 में लॉंच किया गया था खेती के लिए पानी की परियाप्त उपलब्रता सुनिश्चित कर करने के लिए सिचाई के थाइट जो खेती योगे छेत रहना उसका विस्तार करने के लिए जल उपयोग दक्स्ता में फुदार करने के लिए और सतत जल सनक्सन प्रथाओं को बढ़ावा देने के लिए इसको लॉंच किया गया था यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है क ठीक है और कितना पार्टिस विसन है वह आपको देखने को मिलेगा 75% 75% सेंटर करेगा और 25% कौन करेगा इस्टेट करेगा फाइनेंस ठीक है लेकिन जो हमारे पुर्वत्तर चेतर है या पहाड़ी चेतर है उनके लिए यह रेसो और कम है कितना है नभे करेंगे सेंटर और इस्टेट कितना करेंगे only 10% तो यह आपको ध्यान रखना है यह कौन सी मिनिष्ठी के अंदर आता है तो यह जल सकती मंतराले के अंदर आपको देखने को मिलेगा ठीक है जो जल फकती मंतराले है उन्होंने 2020 में एक इसके लिए mobile application भी launch किया था अब इसके अंदर आपको त और on farm जल परबंदन यहीं आपके तीसरी option में लिखे हुए थे तीनों इसलिए तीसरा option मिल्कुल सही है ठीक है उमीद है आपने जो फॉर्थ को सने उसको अच्छे समझ लिया होगा अब हम चलते हैं अपने question number five के तक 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 बिनस एनोफेल वर्ग के अंतरगत आने वाली मादा मच्छर की वीभिन परजाती द्वारा परसारित होता है जो चिकन गुनिया और जीका संक्रमण भी फैलाता है डेंगो को नियंत्रित करने के लिए वोलबा चिया विधी ठीक है कौन सी विधी वोलबा चिया विधी का जा चुका है या किया जा सकता है भारत के राश्टी ये जैविक विध्यान केंद्र ने डेंगो के बुखार के लिए देश का पहला और एक मात्र डीएने वैक्सिद उमीद वार विक्सिद किया है अब आपको बताना है कितने सही है आपके option है केवल एक सही है केवल दो सही है तभी तीन सही है इनमें से कोई भी सही नहीं है उमीर है आपने इसको solve कर लिया होगा इसका जवाब है वो है option number B यानि केवल दो option है दो statement है जो सही है एक statement गलत है statement गलत कौन सी है तो first statement गलत है second statement सही है and third statement भी सब्सक्राइब के बारे में देख लेते हैं देखिए जो डेंगू है एक मच्छर से होने वाला बिमारी है इसको हम उस्तन कटी बंदी बिमारी भी बोलते हैं अब यह वायरस से होती है यह होती है डेंगू वायरस से इसको हम जीनस फ्लैवी वायरस भी कहते हैं ठीक है इसको परसार होता या Christ डेंगू होने कारण क्या है वो एक मच्छर है मच्छर कोन सा मच्छर की कई ऐसी परजातियां है जैसे कि जीनस एडीज जीनस एडीज ठीक है जीनस एडीज लेकिन इसके अंदर भी मुख्य रूप से एडीज इजिप्टी जो परजाती है न वो इसको फिलाने का मुख्य रूप से काम करती है कौन सी? एडीज एजिप्टी यह किसके अंतरगत आती है? यह आती है जीनस एडीज के अंतरगत ठीके? अब जो यह मच्छा है ना यह चिकन गुरिया को भी फिलाता है और जीका संकर्मन को भी फिलाता है तो एक ही मच्छा है जो डैंगु को चिकन गुरिया को और जीका संकर्मन को फिलाता है यह आपको ध्यान रखना है अगर हम वैक्सिन की बात करते हैं तो 2019 में USA के अंदर जो Food and Drug Administration है उन्होंने अगर बैक्सिया यह आपको नाम ध्यान रखना पड़ेगा डैंग वैक्सिया इसको हम CYD TDV भी बोलते हैं ठीक है यह ध्यान रखना है या फिर आप डैंग वैक्सिया नाम ध्यान रख सकते हैं इसको मंजुरु दी गई थी जो मतलब पहली बार ऐसा हुआ था डैंग वैक्सिया के अंदर हम क्या करते हैं एक जीविद लेकिन दूर्बल डैंगू वायरेस का ही उपियो करते हैं तो यह आपको ध्यान रखना होगा अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत का जो नैस्टनल सेंटर फोर बायलोजिकल साइन्स है ठीक है उनकी जो सोत करता है उन्होंने क्या किया कि कई और जिसे कि अफ्रीका अमेरिका के और अन्य जो संस्थान है उनकी फात मिलकर भारत का पहला और एकमात्र डीने वैक्सिन को विक्सित किया है इसने भारत ने भारत का पहला और एकमात्र डीने वैक्सिन को विक्सित क किया है बात करते हैं विस्व मच्छर कारेक्रम की देखिए जो विस्व मच्छर कारेक्रम है इनके जो सोध करता है ना उन्होंने क्या किया है वोल बाचिया बैक्टिरिया का यूज करके डैंगु को घटना है ना उसको काफी कम करने में साहिता करिए तो यह आपको ध्यान अ करना है जो वोल बाची या बैक्टिरिया है ना वो क्या करता है डैंगू के परभाव को कम करता है तो इस परकार से आपने आज पांच कोशन सॉल्व कर लिए उमीद है आपको आज कुछ ना कुछ अच्छा जानने को जरूर मिला होगा अगर आपको इस परकार से डेली वीड इसक्रण सुल्स अच्छ!